Welcome guys, JK Loan Job channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए JK Loan Job चैनल को और पाए रोजाना multiple choice question physics, chemistry, biology के नॉन स्टॉप। ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है CHEMISTRY का पार्ट टू। पार्ट फर्स्ट आपने नहीं देखा है तो लिंक नीचे दिया हुआ है, पार्ट फर्स्ट आप देख लीजिएगा। ठीक है, सो गाइज पार्ट टू का पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। Which of the following has the highest melting point? निम्न में से किसका गलनांक बिंदु उच्चतम होगा? मेल्टिंग पॉइंट आपको बताना है हाईएस्ट। NaCl का, NaF का, या फिर NaBr का, या फिर NaI का, किसका गलनांक बिंदु उच्चतम होता है? ऐसे क्वेश्चन बनते हैं आपके। और पहले आपको गैस करना है, पहले आपको अनुमान लगाना है, पहले आपको टिक लगाना है कि कौन सा सही हो सकता है। अपने मन में, अपने माइंड में वन थॉट बना लेना है कि हाँ ये हो सकता है NaCl हो सकता है, NaF हो सकता है, NaBr हो सकता है, NaI हो सकता है। जो भी आपका दिल कहे टिक लगाओ, बट लगा लिया होगा। Let me check, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा NaF। ठीक है, जिन्होंने इस पर टिक लगाया बहुत बहुत धन्यवाद, और जिन्होंने नहीं लगाया तो दो से तीन बार देख लेना वीडियो को। अगला क्वेश्चन, एस एन वन अभिक्रिया में निम्न यौगिकों के क्रियाशीलता का सही क्रम होगा। Pick up the correct order of reactivity of the following compound in S N one reaction. चारों ऑप्शन देख लो पहले आप और अब डिसाइड करो कि कौन सा हो सकता है सही। एस एन वन अभिक्रिया में निम्न यौगिकों के क्रियाशीलता का सही क्रम, क्रियाशीलता का सही क्रम तो पूछा ही जाता है आपसे हंड्रेड परसेंट, किसी की भी क्रियाशीलता हो गई हो बट पूछा ही जाता है। कौन सा लग रहा है आपको सही? पढ़ी होगी ना आपने CHEMISTRY तो, ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक सब पढ़ रखी होगी आपने ट्वेल्थ में, बस वही थोड़ा सा अगर आपने रटा नहीं होगा समझा होगा तो आ जाएगा। I hope टिक लगा दिया होगा आपने। इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा यानी कि ऑप्शन क्लोरीन वाला बिल्कुल लो पे रहेगा, सी एच थ्री आई सबसे हाईएस्ट रहेगा। ठीक है, जैसा कि इसमें दिया हुआ है ऑप्शन फर्स्ट में, फर्स्ट वाला। ठीक है, यही सही है क्रियाशीलता का सही क्रम। अगला क्वेश्चन न्यूमेरिकल टाइप है थोड़ा, चलिए शुरू कर दे। 27 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर तीन बार दाब पर फास्फीन गैस का वाष्प घनत्व कितना होगा? Density of vapour phosphate gas 37 degree centigrade 3 bar pressure in molecular mass.
सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर तीन बार दाब पर फास्फीन गैस का वाष्प घनत्व कितना होगा? Two point one, seventy, thirty four, four point one. So simple इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा फोर पॉइंट वन जी लीटर। चलते आगे की ओर। एक मोल वास्तविक गैस सम उसमें रूप से अपने प्रारंभिक मान से दस गुना प्रसारित होती है, इसका एंट्रोपी में परिवर्तन होगा। One mole of a perfect gas expand isotropically to the term time its organic value original value the change in entropy. Zero point one, two point three zero three या फिर टेन या फिर one zero zero, sorry one hundred point zero. Entropy में परिवर्तन, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा two point three zero three R. अगला क्वेश्चन, एक एस्टर जो दवाइयों की भांति प्रयुक्त होता है। An ester use a medicine is ethyl acetate, methyl acetate, methyl salicylate या फिर एथिल बेंजोएट। एक एस्टर जो दवाइयों की भांति प्रयुक्त होता है, use as medicine. I hope आपने चूज कर लिया होगा, नहीं किया तो आराम से कर लो चूज ईमानदारी से। जो भी आपका मन कर रहा है कि ये सही हो सकता है उसी पे लगाओ, क्योंकि आप यहाँ से सीखने आए हो तो सीखोगे, और गलती करोगे तब भी सीखोगे, ठीक है, और सही करोगे तो आपको इसका मतलब आपको पता है, ठीक है। एक एस्टर जो दवाइयों की भांति प्रयुक्त होता है, तो सिंपल इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा मेथिल सैलिसिलेट, ठीक है। अगला क्वेश्चन, थोड़ा सा इसको एडजस्ट करना पड़ेगा, हो गया। हाँ, पॉजिटिव एवं नेगेटिव लैक्टिक अम्ल किसके उपयोग द्वारा पृथक किया जा सकता है? Positive and negative lactic acid can be separate by using विभागीय क्रिस्टलीकरण यानी कि फ्रैक्शन क्रिस्टलाइजेशन, अन्य प्रकाशिक सक्रिय अम्ल के साथ क्रिया द्वारा, प्रकाशिक सक्रिय क्षार के साथ क्रिया द्वारा, कम दाब पर आसवन द्वारा। सो सिंपल इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा प्रकाशिक सक्रिय क्षार के साथ क्रिया द्वारा।
ठीक है, प्रकाशिक सक्रिय के साथ द्वारा। तो इसका नेक्स्ट न्यूमेरिकल टाइप है, कार्बन की एलोट्रॉप या फ्रीडिन की खोज से निम्न में से कौन सा संकरण उपयोग किया जा गया? S P, S P two, S P three, D D two, S P three. So simple इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका एस पी टू। नेक्स्ट, निम्न के स्थायित्व का सही क्रम है। Stability order of the following is. I hope इसका बताना है आपको स्थायित्व का सही क्रम, स्टेबिलिटी का। I hope आपने चूज कर लिया होगा। इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका फर्स्ट, थर्ड, सेकंड। किसमें दिया हुआ है? वन, थ्री, टू। ये है आपका फर्स्ट में, तो इसका राइट ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा, यानी कि सबसे कम इसका, उसके बाद सबसे ज़्यादा उसका और सबसे ज़्यादा इसका। ठीक है, इस प्रकार से इनका स्थायित्व का क्रम हो जाएगा, अरेंज हो जाएंगे। ठीक है, क्वेश्चन तो आपको मिलते रहेंगे, लाइक करते रहो आप तो, बस सब्सक्राइब करते रहो, बेल आइकन पर प्रेस करते रहो, और एक बार कर लिया तो कोई बात नहीं, बार बार मत करना। ठीक है, निम्न में से यौगिक का सही नामकरण नहीं है। Which of the following compound is not correctly named. देख लो स्ट्रक्चर को पहले आप सॉर्ट कर देते हैं ताकि आपको सारी चीज़ दिख जाए। सो गाइज इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन फोर। ठीक है, ऑप्शन फोर इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन थोड़ा लॉन्ग है बट इजी है। एक कार्बनिक यौगिक C two H five O two N अपचयन द्वारा बी देता है। बी की क्रिया एच एन ओ टू के साथ करवाने पर इसमें एन टू गैस के साथ उत्सर्जित होती है, जिसका ऑक्सीकरण एसिटिक एसिड देता है, यौगिक बी होगा। सो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा C two H five N H two, C two H five N H two. अगला क्वेश्चन है आपका, निम्न में से किस अणु आयन में संकरण प्रक्रिया में केंद्रित परमाणु का एक डी कक्षक उपस्थित नहीं होता? बताइए। I three S P six या फिर एम एन ओ, इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका एम एन ओ।
और जैसा कि क्वेश्चन तो आपको मिलते रहेंगे, हमने आपसे बोल रखा है ना कि हमारा एक और चैनल है, क्वेश्चन को कोई कमी नहीं है, दो दो चैनल खोल रखे आपके लिए, आपके कैरियर के लिए, आपके फ्यूचर के लिए, जिसका नाम है GK MCQ MK। Link नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, जाके फॉलो कर सकते हो, ताकि दोनों चैनलों से आपको दुगना पोषण मिल सके। लिंक नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसके रिक्त की प्रतिशतता अधिक होती है? Which of the following has more percentage of the void? सरल गणीय, फलक केंद्रित गणीय, काय केंद्रित गणीय, बीसीसी की रिक्ति प्रतिशतता समान होती है, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा गाइस आपका सरल गणीय, सिंपल क्यूबिक। नेक्स्ट, कार्बोजन है, कार्बन रिच, कार्बन का शुद्ध रूप C O C L two, C O M C O two का मिश्रण, O two M C O two का मिश्रण। सो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा गाइस आपका O two M C O two का मिश्रण। नेक्स्ट, फेरस अमोनियम सल्फेट के नमूने के 3.92 विलयन के 5 एम एल के साथ पूर्णतः अभिकृत होते हैं, नमूने की शुद्धता आपको बतानी है। सो इसका राइट ऑप्शन है गाइस आपका 50। बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट करते हैं सर हमको पीडीएफ लिंक कहाँ पर मिलेगा, टिप्स एंड ट्रिक कहाँ मिलेगी, तो हमने बता रखा है कि आपने हमें फेसबुक इंस्टाग्राम पे तो फॉलो कर ही रखा है, नहीं कर रखा है तो लिंक नीचे दिया हुआ है, वहाँ पर हम आपको बता देंगे सब कुछ, ठीक है। फेसबुक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो कर लीजिए, लिंक नीचे मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में, ताकि वहाँ पर हम आपसे बातें कर सके, आपसे चैट कर सके और आपके मन की बात जो भी प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन कर सके। सॉफ्ट ड्रिंक एवं बेबी बॉटल सामान्य किससे बनी होती है? Soft drink and baby feeding bottle are generally made of, किसकी बनी होती है? पॉलिस्टर की या फिर पॉलीस्टायरीन की या फिर पॉलीयूथ्रीन की या फिर इनमें से कोई नहीं। हमने आपसे GK MCQ MK channel है हमारा, वहाँ पर हमने बताया था कि पॉलीमर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है और वहाँ पर आपको पढ़ाया भी था। अगर जिन्होंने GK MCQ MK channel पे पढ़ लिया था वो चैप्टर, अगर जिसको पता नहीं ये चैनल तो लिंक नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, जाके इसे फॉलो कर लेना। वहाँ पर हम चैप्टर वाइज हम आपको पढ़ाते रहते हैं, ठीक है। एमसीक्यूज चैप्टर वाइज, हाँ जी बिल्कुल सही सुना, चैप्टर वाइज, उसका लिंक नीचे दिया हुआ है। सो आप अपनी नॉलेज के अकॉर्डिंग बता सकते हो कि सॉफ्ट ड्रिंक एवं बेबी बॉटल सामान्यतः किसके बने होते हैं। सो गाइज वो बने होते हैं आपके पॉलीस्टायरीन के। किसके बने हुए थे? पॉलीस्टायरीन के बने हुए होते हैं। और लिंक नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, जाके फॉलो कर लो।